आज का टॉपिक है EGYPT TOURIST VISA Indians के लिए। पर इससे पहले आप मेरे लास्ट वीडियो नहीं देखे हैं जिसमें मैं आपको बताया हूँ RUSSIAN TOURIST VISA के बारे में। अगर आप नहीं देखे हैं तो यहाँ आई बटन आ रही होगी, आप देख सकते हैं और मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। अब चलते हैं टॉपिक की तरफ। इजिप्ट जो है वो मोस्ट नोटिसेबल अरब कंट्री है जो लोकेट करता है नॉर्दर्न अफ्रीका के पास, और इजिप्ट का इंडिया से बहुत अच्छी फ्रेंडशिप है ओल्ड टाइम से, पुराने ज़माने से। और इंडियंस रेगुलर विजिट करते हैं बिजनेस या टूरिज़्म पर्पस से। अगर आपको इजिप्ट टूरिज़्म पर्पस से जाना है तो आपको अप्रूवल लेना होगा टूरिस्ट वीज़ा का। ये आपको इजिप्ट एम्बेसी जो दिल्ली में है या फिर कॉन्सुलर ऑफिस जो मुंबई में है, जिस जिस स्टेट में है वहाँ से आपको लेना होगा, क्योंकि इंडियन सिटीज़न वीज़ा अप्लाई नहीं कर सकते हैं ऑनलाइन। रीज़न ये है कि ई वीज़ा एलिजिबल लिस्ट वाले कंट्री में इंडिया नहीं आता है। इंडिया ऑनलाइन ऑफिशियल वेबसाइट से अप्लाई नहीं कर सकता। सिर्फ एक ही ज़रिया है इंडियन सिटीज़न को वीज़ा अप्लाई करने का, चाहे वो बिजनेस या टूरिस्ट हो, उसे ऑफलाइन ही करना होगा और उसे सबमिट करना होगा एम्बेसी या कॉन्सुलेट में। और एक यूनिक चीज़ है जो इजिप्ट वीज़ा का अप्रूवल ईज़िली मिल जाता है कि यहाँ आपको इंटरव्यू नहीं देना होता। अगर आप कोई अगर आपका कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है अब्रॉड का तो आपको कहा जाता है इमिग्रेशन ऑफिसर से मीट कर लें और वो कोई टफ क्वेश्चन नहीं करेंगे। ये ज़रूरी नहीं है कि एप्लीकेंट ही एप्लीकेशन सबमिट करेगा, वीज़ा का कोई भी कर सकता है, रिलेटिव या उसके एजेंट। वैलिड ऑथराइज्ड पेपर के साथ आप जिस स्टेट के हैं उस स्टेट में कर सकते हैं। इजिप्ट में बहुत खूबसूरत प्लेसेस है टूरिस्ट लोगों को घूमने के लिए। आप कायरो जा सकते हैं, लक्सर, आसवान जैसी जगह जा सकते हैं, one of the best historical place में आता है। अलेक्जेंड्रिया भी जा सकते हैं, Giza, Dahab, Marsa Alam, pyramid of Djoser, Sharm el Sheikh, Hurghada, ये सब जगह आप घूम सकते हैं। इजिप्ट करेंसी को इजिप्शियन पाउंड कहते हैं। अब बात करेंगे टूरिस्ट वीज़ा इशूड कितने दिन का होता है और डॉक्यूमेंट क्या रिक्वायर्ड है। EGYPT TOURIST VISA issued होता है इजिप्ट के एम्बेसी या कॉन्सुलेट से, जो वैलिड होता है 90 डेज़, पर आप रह सकते हैं नॉर्दर्न अफ्रीका कंट्री में सिर्फ 30 डेज़ तक। डॉक्यूमेंट जो रिक्वायर्ड होता है EGYPT TOURIST VISA अप्रूवल के लिए, सबसे पहले है दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होना चाहिए। फिर वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना होगा, आपको अपने करंट इन्फॉर्मेशन देना होगा, ब्लैंक स्पेस नहीं रखना है वरना रिजेक्ट होने है। पासपोर्ट ओरिजिनल पासपोर्ट होना चाहिए जिसकी validity मिनिमम सिक्स मंथ होनी चाहिए और दो ब्लैंक पेजेस होना चाहिए वीज़ा स्टैम्प के लिए।
Income tax return past three years का पर मैंडेटरी नहीं है। वैलिड कवर लेटर या रिक्वेस्ट लेटर आपको देना होगा काउंसलर को। एयर टिकट, रिटर्न टिकट भी होना चाहिए। बैंक स्टेटमेंट लास्ट सिक्स मंथ का और ये अटेस्टेड होना चाहिए गैजेट ऑफिसर से और अकाउंट में मिनिमम फिफ्टी थाउजेंड होना चाहिए। लास्ट है ज़ेरॉक्स लगेगा फर्स्ट और लास्ट पेज का आपके पासपोर्ट का और उसके साथ ओरिजिनल भी चाहिए होगा। यहाँ स्क्रीन में आ रही होगी ऑनलाइन ई वीज़ा के लिए कौन कौन सी कंट्री एलिजिबल है, UK, US, Spain, Poland, Portugal, Switzerland और भी बहुत सारी कंट्रीज़ है, आप देख सकते हैं। अब बात करेंगे वीज़ा फ़ीस के बारे में। सिंगल एंट्री का कॉस्ट है ई वीज़ा का rupees sixteen hundred and seventy five plus service fees. Multiple entry का कॉस्ट है ई वीज़ा का four thousand and twenty rupees plus service fees. Normal visa fees है सिंगल एंट्री का टूरिस्ट वीज़ा के लिए नाइनटीन हंड्रेड और मल्टीपल एंट्री का फ़ीस है ट्वेंटी एट हंड्रेड। ये थी आज की इन्फॉर्मेशन। होप आप सबको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।